Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat में। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे pakistan के सबसे मशहूर पत्रकार और यूट्यूबर सोहेब चौधरी को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगी Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील हम सबकी चहेती नाज़िया इलाही खान जी, जो कि बात करेंगी हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में और खासकर प्रधानमंत्री मोदी पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
आज नाज़िया इलाही खान हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत दिनों बाद हमने रिक्वेस्ट की नाज़िया जी से कि हमें आप टाइम दें। टॉपिक कुछ ऐसे हैं जो मैं समझता हूं कि नाज़िया जी से ज्यादा बेहतर कोई एक्सप्लेन नहीं कर सकता। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को देखिएगा। जो भी इस टॉपिक के बारे में, टॉपिक मैं आपको बताता चलूं, एक तो मेन चीज ये है कि India साइड कश्मीर की अगर बात करें, pakistan में यह बताया जाता है और हर एक को पता है कि बताया जाता है कि जी India में जो मुसलमानों पे जुल्म है, कश्मीर में तो लोग अपने हक के लिए आवाज नहीं उठा सकते। लेकिन देखने में ये आया कि India साइड कश्मीरियों ने बाकायदा तौर पे रैली निकाली फलस्तीन के हक में, जो हिजबुल्लाह का लीडर हसन नसरुल्लाह का कत्ल के बाद बाकायदा तौर पे रैली निकाली गई। जबकि pakistan में अगर देखा जाए तो किसी ने भी कोई भी रैली नहीं निकाली, ऑफिशियली कोई रैली नहीं निकली। तो फिर पाबंदी कहाँ पे है, pakistan में, लाहौर में या फिर जम्मू एंड कश्मीर में, इसके ऊपर बात करेंगे। सेकेंडली, इंडियन प्राइम मिनिस्टर मिले फलस्तीन के प्राइम मिनिस्टर के साथ जब वो यूएसए के विजिट पे थे। pakistan के प्राइम मिनिस्टर भी वहीं पर मौजूद थे, लेकिन वो फलस्तीन के प्राइम मिनिस्टर के साथ नहीं मिले। क्या वजह है, इसके ऊपर बात करेंगे। और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने बाकायदा बोला कि हम ह्यूमैनिटी बेसिस पे फलस्तीन के साथ हैं। नाज़िया जी, क्या कहना चाहेंगी आप? और साथ मेन टॉपिक ये है वक्फ बोर्ड का, क्योंकि बहुत से लोग आप में से ही कमेंट कर रहे थे कि भाई वक्फ बोर्ड के ऊपर भी एक वीडियो रिकॉर्ड की जाए और जो India के मुस्लिम हैं उनमें से किसी को बिठाया जाए और उनके साथ बात की जाए। नाज़िया जी, सबसे पहले वक्फ बोर्ड थोड़ा जब मुझे भी एक्सप्लेन करिएगा, देखने वालों को भी एक्सप्लेन करिएगा, और वक्फ बोर्ड का इशू क्या है वो भी एक्सप्लेन करिएगा। फिर हम फलस्तीन के ऊपर बात करेंगे, कश्मीर के हवाले से बात करेंगे।
वंदे मातरम, Bharat माता की जय, जय Jagannath. Thank you so much Shoaib. देखिए, वक्फ बोर्ड को दो लाइन में एक्सप्लेन करूंगी और उसके बाद फिर बाकी सारी चीजें बता दूंगी आपको। ना खाता ना बही, जो वक्फ बोल दे वही सही। ठीक है। शोएब, आप क्योंकि इस्लामिक देश pakistan से बैठे हुए हैं और मैं एक डेमोक्रेटिक संवैधानिक देश Bharat से बैठी हुई हूँ, आपके pakistan में वक्फ की कितनी प्रॉपर्टी है ये आपको आप पता है? या वक्फ बोर्ड की ऑफिसेस कहाँ कहाँ पर है? आपके pakistan में वक्फ बोर्ड की कोई भी ऑफिस नहीं है और आपके pakistan में वक्फ बोर्ड नाम का कोई भी कीड़ा नहीं है।
ठीक है।
इवन 57 मुस्लिम मुल्कों में वक्फ बोर्ड नाम का कोई कीड़ा नहीं है। भारत एक सेक्युलर देश है और भारत में मुझे संवैधानिक तरीके से, क्योंकि मैंने संविधान की किताब पढ़ी है और संवैधानिक तरीके से सबको इक्वल दर्जा और इक्वल फैसिलिटी मिलनी चाहिए। पर अब जैसे ही ब्रिटिश और जिन्ना के बनाए हुए कोई कानून को अगर देखा जाए या पढ़ा जाए तो मुसलमान उसको तावीज बना करके अपने गले में टांग ही लेते हैं, जो भारत के मुसलमान हैं। सच्चर कमीशन की रिपोर्ट के हिसाब से, दो रिपोर्ट में सच्चर कमीशन की आपको बताऊंगी और जिसको आपत्ति है वो गूगल में सर्च कर ले या आरटीआई करके, राइट टू इंफॉर्मेशन एप्लीकेशन करके वहां से मंगवा ले। सच्चर कमीशन की रिपोर्ट के हिसाब से भारत इस दुनिया में सबसे ज्यादा वक्फ की प्रॉपर्टी रखता है, सबसे ज्यादा। भारत में आर्मी के पास जितनी प्रॉपर्टी है और रेलवे के पास जितनी प्रॉपर्टी है, उसके बाद तीसरे नंबर पर वक्फ की प्रॉपर्टी आती है।
जी, बिल्कुल।
सच्चर कमीशन की रिपोर्ट के हिसाब से भारत में वक्फ बोर्ड सबसे ज्यादा रेवेन्यू उठाता है, तकरीबन 2 लाख करोड़ से ऊपर रेवेन्यू उठाता है। पर यही सच्चर कमीशन की रिपोर्ट बताती है कि भारत के मुसलमान शिक्षा में दलित से भी पीछे हैं। जो जिन्ना, ब्रिटिश और नेहरू ने मिलकर के जो वक्फ बोर्ड सोशल वेलफेयर के नाम से बनाया था, उस वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी पर दुकानें खुल रही हैं, सैलून खुल रहे हैं, मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग खुल रही है, मल्टी कॉम्प्लेक्स खुल रहा है, वहां पर मॉल खुल रहा है, जिसके पैसे धड़ल्ले से उठाए जाते हैं, लेकिन स्कूल नहीं खुलता है। इमामबाड़ा खुलता है पर एकेडमिक क्वालिफिकेशन का कोई स्ट्रक्चर नहीं बनता है। मस्जिदें बनती हैं लेकिन वुमेन्स नर्स ट्रेनिंग या एकेडमिक से रिलेटेड कोई चीजें नहीं बनती हैं। अब बात आती है कि अगर वक्फ बोर्ड के पास अपनी खुद की इतनी प्रॉपर्टी है, वक्फ बोर्ड के पास इतने धन दौलत हैं, तो फिर मुसलमान हाय तौबा क्यों मचा रहे हैं, क्यों मचा रहे हैं? अब जहां जहां पर बात आ जाती है कि ब्रिटिश ने शरिया लॉ बनाया जिन्ना के साथ मिलकर के, भारत के मुसलमान उसी को मानेंगे, अल कुरान को ताक पर रख देंगे। अब आ जाता है ब्रिटिश और जिन्ना ने मिलकर के नेहरू के साथ वक्फ बोर्ड बना दिया, तो भारत के मुसलमान उसी को मानेंगे। हालांकि वक्फ बोर्ड का जिक्र ना ही हमारे अल कुरान में है और ना ही हमारे संविधान में है। वक्फ बोर्ड 1995 का जो एक्ट है जिस किताब को लॉ के स्टूडेंट को नहीं पढ़ाया जाता है, वो 1995 का एक्ट जो है वो इससे पहले भी संशोधन हुआ है, अमेंड हुआ है, 2013 में भी अमेंड हुआ, लेकिन 2013 में क्योंकि कांग्रेस की सरकार थी इसीलिए असदुद्दीन Owaisi जो कांग्रेस का बी टीम है और रजाकार फौज का आखिरी सिपा सालार है, उसके हलक में मछली का कांटा अटक गया था और वो कुछ नहीं बोला 2013 में। लेकिन जैसे ही भारतीय जनता पार्टी और आदरणीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में वक्फ बोर्ड के को संशोधन करके, अमेंड करके एक खूबसूरत बिल पेश किया गया है, जिससे मुसलमान, पसमानदा मुसलमान और गरीब मुसलमान का वेलफेयर हो, उनके हित में काम हो, उनके हक में बहुत सारी चीजें हो। बस असदुद्दीन Owaisi से लेकर के नया pakistan का आतंकी पालता Zakir Naik तक बाहर से चिल्लाने लगा और वक्फ बोर्ड के नाम पर इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर लोगों को बहका करके, मुसलमानों को बहका करके फिर से रोड पर उतरने की बात कहने लगा। वो तो हम जैसे लोग मुसलमान हैं Bharat में जो बार बार ये कह रहे हैं कि मेरे मुसलमान भाइयों तभी उतरना, मेरी मुसलमान बहनों तभी उतरना, जब Owaisi की बेटियां भी रोड पर उतरेंगी, जब Zakir Naik अपने घर की बहू बेटियों को रोड पर उतारेगा, ऐसे मत उतर जाना। अब बात आती है कि वक्फ बोर्ड धावा बोलता है और उंगली रखता है 1500 साल की पुरानी मंदिर पर, तिरुपति चिल्ला मंदिर पर। अब जब इस्लाम ही 1450 साल पुराना है तो 1500 साल पुरानी मंदिर कैसे वक्फ बोर्ड की हो सकती है? ये तो पॉसिबिलिटीज ही नहीं नजर आ रही है। अब दूसरी बात आती है कि आखिर कांग्रेस के गले में गला मिलाने के लिए Zakir Naik जैसा आतंकी क्यों खड़ा हुआ है? तौकीर जो भागा हुआ आसामी है, जो एक्यूज्ड है, जिसके नाम से कई अरेस्ट वारंट है, वो कांग्रेस के गले में गला मिला रहा है। आखिर क्या बात है जो 2013 में जब वक्फ बोर्ड में अमेंडमेंट आता है तो सारे मुल्ला मौलवी चुप रहते हैं, लेकिन आदरणीय प्रधानमंत्री का जब अमेंडमेंट आता है, उनके नेतृत्व में जब अमेंडमेंट आता है और ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में भेजा जाता है, सबसे सलाह मशवरा किया जाता है, तो Zakir Naik की बात Bharat क्यों मानेगा?
ठीक है नाजिया जी, आपने Zakir Naik का जिक्र किया तो हमारे पाकिस्तानी एक यूट्यूबर हैं, उनको इंटरव्यू रिसेंटली एक हफ्ता पहले ऑलमोस्ट Zakir Naik ने इंटरव्यू दिया, जिसमें ये कहा जा रहा था कि भाई इंडियन गवर्नमेंट, खास तौर पे बीजेपी की गवर्नमेंट के टाइम पे अभी कुछ ही साल पहले मुझसे राब्ता किया गया, यानी डॉक्टर Zakir Naik से राब्ता किया गया और ये कहा गया कि डॉक्टर साहब आप India वापस आए, हम आपको प्रोटोकॉल देंगे, आपके बहुत से फॉलोअर्स हैं, लेकिन आप थोड़ा सा ये आर्टिकल 370 के हवाले से अपनी ओपिनियन दे दें, थोड़ा सा वक्फ बोर्ड के हवाले से ओपिनियन दे दें, तो आप जैसा बोलेंगे, मतलब ये उनका कहने का ये मतलब था, जैसा बोलेंगे जो बोलेंगे हम आपको वैसा प्रोटोकॉल देंगे। तो इसके ऊपर क्या, इसका मतलब ये कि बीजेपी गवर्नमेंट ने उन्हें ये बोला कि आर्टिकल 370 के ऊपर बात। जी जी।
इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर अपनी अपनी दुकान चलाने वाला Zakir Naik सबसे पहले Bharat में था, जहां से भागा है दुम दबा करके, जिसके ऊपर 100 से ऊपर FIR है, वो उसके नाम से वारंट इशू हुआ हुआ है और Bharat के न्यायपालिका से स्टैम्प्ड आतंकी है, स्टैम्प्ड, Bharat के न्यायपालिका का स्टैंप लगा हुआ आतंकी है। उसके बाद जाकर के मलेशिया में रहा और जब मलेशिया में भी उसने अपना प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट स्टार्ट किया तो वहां की सरकार ने भी उसको अल्टीमेटम दे दिया कि चल यहां से भी निकल, चला गया pakistan.
नाजिया जी, लेकिन इधर मैं क्वेश्चन ये भी करना चाहूंगा, कुछ ही टाइम पहले मलेशिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, हेड ऑफ स्टेट हैं, उनकी Indian prime minister Narendra Modi साहब से मीटिंग हुई है, बाकायदा तौर पे विजिट हुआ है, तो वहां पे इंडियन गवर्नमेंट ये अपनी डिमांड रख सकती थी कि भाई हमारे ही देश का जिसे हमने टेररिस्ट डिक्लेयर कर चुके हैं वो आपके कंट्री में मौजूद है, तो आप उन्हें हमारे हवाले, let's suppose, जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पर कह रहा हूँ, आपकी गवर्नमेंट ये कहती है जी हाफिज सईद को India के हवाले किया जाए, दाऊद इब्राहिम को, pakistan को ये कहती है कि दाऊद इब्राहिम को India के हवाले किया जाए।
मैं उसका भी जवाब दे देती
चले मान लिया हमारे तो रिलेशन आपसे बेहतर नहीं, ऑफिशियली गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट बात कर रहा हूँ, लेकिन मलेशिया तो ये कर सकता था। तो क्या आपने डिमांड रखी मलेशिया के सामने, इंडियन गवर्नमेंट ने, उन्होंने मानी नहीं या आपने डिमांड नहीं रखी?
क्या ही पता कि हमारे आदरणीय और प्रधानमंत्री और हमारे डॉक्टर एस जयशंकर और हमारे अजीत डोभाल जी और हमारे ब्यूरोक्रेट और डिप्लोमेट ने मलेशिया के सामने यही डिमांड रखा होगा, इसलिए मलेशिया ने अल्टीमेटम दे दिया भगोड़ा Zakir Naik को, आतंकी Zakir Naik को, और वो कहाँ जाकर के बस गया? pakistan. जिसको पूरी दुनिया से भगाया जाता है वो कहाँ जाकर के बसता है? pakistan. दाऊद इब्राहिम को लीजिए, बॉम्बे में उसने बहुत आतंक मचाया, महाराष्ट्र को उसने बर्बाद करने की कोशिश की, और आज भी दाऊद इब्राहिम के इशारे पर ना जाने कितने फिल्म एक्टर और एक्ट्रेस हैं जो नाच रहे हैं। आज भी महाराष्ट्र में ना जाने कितने फिल्म एक्टर एक्ट्रेस है जो दाऊद इब्राहिम की फंडिंग पर आतंकी और जिहादी टाइप के फिल्में बनाते हैं, जिसमें सनातन धर्म को डिफेम और मलाइन करते हैं। लेकिन दाऊद इब्राहिम दुबई पहले भागा, दुबई से भगाया गया तो फिर वो कहाँ जाकर के बसा? pakistan में जाकर के बसा। तो उसी तरीके से जब पूरी दुनिया में Zakir Naik को एक बालिश जगह नहीं मिली तो वो कहाँ जाकर के इस बुढ़ापे में बसने की कोशिश कर रहा है? pakistan.
ठीक है, उन्होंने वैसे विजिट का बोला है, देखने वाले जो लोग भी, और डेफिनेटली उनका वो इंटरव्यू काफी वायरल रहा, बहुत से लोगों ने देखा, और इसके अलावा भी मुख्तलिफ जगह पे उन्होंने बोला है कि मैं बहुत ही जल्द pakistan विजिट के लिए आ रहा हूँ। अब वो विजिट के लिए आया जाएगा या फिर बाकायदा वहाँ यहीं pakistan में रहाइश की जाएगी, आपकी क्या ओपिनियन है कमेंट बॉक्स में।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और सोहेब चौधरी और नाज़िया इलाही खान जी का पूरा डिस्कशन और उनके व्यूज आपको काफी पसंद आए होंगे और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे आपने देखा Nazia khan जी ने बात की हमारे प्यारे देश Bharat से लेके प्रधानमंत्री मोदी तक और खासकर बात की और एक्सपोज किया Waqf बोर्ड को। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.